नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. Prashant kanojia, बहुजन समाज के तेज तरार पत्रकार, Indian Institute of Mass Communication, जैसे आईआईटी होता है, आईआईएम होता है, जैसे एम्स होता है, उसी तरह से जैसे जेएनयू होता है, पत्रकारिता का भारत में सबसे बड़ा संस्थान Indian Institute of Mass Communication. वहाँ से वो पढ़ाई करते हैं, पत्रकारिता करते हैं, कई चैनलों में नौकरी करते हैं, कई अखबारों में नौकरी करते हैं, the wire में नौकरी करते हैं। बाद में फैसला करते हैं कि वो तमाम कर्मकांड, तमाम संविधान विरोधी और तमाम धार्मिक विरोध के खिलाफ वो बात करेंगे, लिखेंगे, उनको पुलिस गिरफ्तार कर लेती है। आप सोचिए कि एक भी S C, S T, OBC minority के जो नेता हैं वो उसके खिलाफ ट्वीट नहीं कर रहे, उसके पक्ष में ट्वीट नहीं कर रहे हैं। चुप्पी है, घनघोर चुप्पी है। मैं भी अब बात करना छोड़ दूंगा। बहुजन समाज के लोग, S C, S T, OBC minority के लोगों को लगातार जेल में डाला जा रहा है। कफील खान को जेल में डाला जा रहा है, prashant kanojia को जेल में डाला जा रहा है, तेलतुमरे को जेल में डाला जा रहा है, तमाम मुस्लिम युवाओं को जेल में डाला जा रहा है, लेकिन कोई विरोध की आवाज़ नहीं निकल रही है। आप यकीन मानिए, आपकी आने वाली नस्लें भी जेल में पैदा होंगी और जेल में ही सड़ेंगी। अगर इस देश के S C, S T, OBC minority के लोगों को लग रहा है कि आप बच जाएंगे, सोचिए, केस दर्ज हुआ था, सिर्फ केस दर्ज हुआ था किस पर? अर्नब गोस्वामी पर। क्या हुआ? उसके साथ पूरी बीजेपी खड़ी रही, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खोल दिए गए। रात में हियरिंग हुई, जबकि एक मुख्यमंत्री का अपमान हुआ था, मुख्यमंत्री को गाली दी थी अर्नब गोस्वामी ने, सोनिया गांधी को गाली दी थी अर्नब गोस्वामी खुलेआम चैनल पर। क्या मिला? जेल गए, कार्रवाई हुई, पूरी बीजेपी खड़ी थी। लेकिन आज prashant kanojia के साथ न लालू यादव, न तेजस्वी यादव, न, न मुलायम सिंह यादव, न मायावती, न हेमंत सोरेन, कोई खड़ा नहीं है। और मैं यकीन कह रहा हूं, अगर आप लोग को लगता है कि आपकी राजनीति चल जाएगी बिना समाज को जगाए हुए, आपके पत्रकार के बगैर, तो आप गफलत में हैं। आप, मैं फिर कह रहा हूं, इस देश में अगर आप, आपके पिताजी भी जेल गए हैं, हम लोग लगातार बात करें तेजस्वी यादव, मुलायम सिंह यादव, आपको टोटी चोर कहा जा रहा था, आपके घर से निकलने के बाद गंगा जल से धोया था। बहन जी, आपको रोज धमकी, आपके बारे में परसेप्शन फैलाया जाता है कि cbi से डरी हुई हैं। आप अपने पत्रकारों के साथ, मैं बहुजन समाज चंद्रशेखर आजाद रावण ने ट्वीट किया है, स्वागत है उनका। जो करीबी मीडिया सलाहकार हैं अखिलेश यादव के, उन्होंने ट्वीट किया है, स्वागत है उनका। तमाम युवाओं ने ट्वीट किया, लेकिन मैं फिर कह रहा हूं इस देश के बहुजन समाज के लोगों से कि आप, आप आज अगर prashant kanojia के एक पोस्ट को लेकर जिस तरह से जेल में डाला गया, और वो भी पोस्ट, अगर वो पोस्ट पर prashant kanojia ने शेयर भी किया था तो उस शख्स ने नहीं एफआईआर कराया जिसका वो पोस्ट और जिससे उसकी मानहानि होता है। एक एसआई जो जाति विशेष का है, जो जाति कनेक्शन ढूंढता है, वो एफआईआर कराता है और prashant kanojia को दिल्ली से उठा के ले जाया जाता है। क्यों ले जाया जाता है? इसीलिए क्योंकि उस पुलिस को पता है कि इसके साथ समाज नहीं खड़ा होगा, इसका समाज नहीं खड़ा होगा, इसके साथ इसके लोग खड़े नहीं होंगे, इसके साथ S C S T OBC minority के लोग खड़े नहीं होंगे, धरना प्रदर्शन नहीं करेंगे, डेमोक्रेटिक तरीके से अपना विरोध नहीं जताएंगे। इसके पास कोई टीवी चैनल नहीं है, कोई अखबार नहीं है, कोई वकील नहीं है जो खड़ा होगा, और उसको जेल में डाल दिया था। और आप क्या चाहते हैं, आपके rohit vemula को न्याय मिलेगा? यह होती है मीडिया की ताकत। आज cbi ने कह दिया कि सुशांत सिंह केस की जांच होगी। आपका rohit vemula, पायल तडवी, आप रोज मारे जाते रहेंगे, आपकी खबर दिखाने वाला कोई नहीं है, आपकी बात करने वाला कोई नहीं है, आपका मैसेज भी कन्वे नहीं होगा। अगर तमाम SOCIAL MEDIA नहीं होता तो सहारनपुर की खबरें बाहर नहीं होती, अगर तमाम SOCIAL MEDIA नहीं होता तो गुजरात की खबरें बाहर नहीं होती, अगर तमाम SOCIAL MEDIA नहीं होता तो दलित एट्रोसिटी, कास्ट एट्रोसिटी, भेदभाव, यूपीएससी स्कैम की खबरें बाहर नहीं होती। अगर कल दिलीप मंडल को बंद कर दिया जाएगा, परसों अशोक दास को बंद कर दिया जाएगा, सुमित चौहान को बंद कर दिया जाएगा। बहुत सारे मेरे साथी हैं जो कैमरे के पीछे इसी डर से नहीं आते हैं कि उनको जेल में डाल दिया जाएगा और हमारे लिए कोई खड़ा नहीं होगा। और मुझे भी पता है कल मुझे भी जेल में डाल दिया जाएगा, मार दिया जाएगा, आप खड़ा नहीं होंगे। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, मैं किसी पर एहसान नहीं कर रहा हूं। prashant kanojia एहसान नहीं करते थे। हम लोग तीन दिन पहले, चार दिन पहले हम लोग की मुलाकात हुई थी, हमने कहा था Prashant हम लोग जो कर रहे हैं ना वो आने वाली नस्लों के लिए कर रहे हैं, मैं अपने बच्चे के लिए कर रहा हूं। हमारी एक पीढ़ी मारी जाएगी, दूसरी पीढ़ी जेल जाएगी, तीसरी पीढ़ी राज करेगी। हम किसी पर एहसान नहीं कर रहे हैं, हमारा काम है, हमने पत्रकारिता को पेशा बनाया था और हम अपने समाज के साथ खड़े रहेंगे, हम जस्टिस के साथ खड़े रहेंगे, हम अन्याय के साथ खड़े रहेंगे, चाहे हमारी सांसें तोड़ दी जाए, हमें, हमें मार दिया जाए, हम इसलिए खड़े रहेंगे कि कल हमारी आने वाली नस्लें गूंगी ना हो, बहरी ना हो, उसे फक्र होगा कि मेरा बाप मारा गया था क्योंकि वो अपने समाज के हक अधिकार की बात उठा रहा था, वो अन्याय के खिलाफ न्याय के पक्ष में खड़ा था। और ये हमारी शानदार मौत होगी। BABA SHAHEB कहते थे जिंदगी बड़ी नहीं शानदार होनी चाहिए। और आप अपने अपने घरों में पचासी से नब्बे परसेंट लोग बैठे रहिए और आपके लोग बारी बारी से मारे जा रहे हैं। लक्ष्मण यादव ने कल लिखा, उनको गालियां दी जा रही है। क्या लग रहा है आप लोग को, बच जाएंगे आप लोग? एक एक करके प्रताड़ित होंगे। जो नौकरी में है वो भी क्या लगता है, आज आप एमएलए एमपी हैं बच जाएंगे, आप मुख्यमंत्री हैं बच जाएंगे। कल जरूरी नहीं कि आपका बच्चा एमएलए एमपी और मुख्यमंत्री ही बने, उनके साथ जातिवाद होगा जो prashant kanojia के साथ हो रहा है। क्या लगता है आपको, आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं बच जाएंगे? जरूरी नहीं कि कल आपका बच्चा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो। ऐसे भी S C S T OBC के लोगों को जो सवर्ण समाज की लीडरशिप वाली पार्टियां हैं वो दो बार से ज़्यादा एमएलए एमपी नहीं बनने देती। आपको रामविलास बनने नहीं देगा, मायावती बनने नहीं देगा, अखिलेश बनने। आपके बच्चे के साथ भी यही होगा जब आपका बच्चा भी अपने अधिकार समाज। और सुन लीजिए, अगर आपकी मौत अगर आपकी जिंदगी में जलालत भरी है तो मुझे जहालत की जिंदगी नहीं, हम मुझे मुझे शानदार मौत चाहिए। मैं बार बार कहता हूं, मुझे जलालत की ज़िंदगी मुबारक नहीं है, मुझे जलालत की ज़िंदगी आपको मुबारक हो, मुझे संघर्ष का मौत पसंद है। prashant kanojia, सोचिए अर्नब गोस्वामी के लिए कितना सारा देश खड़ा होता है। आज प्रशांत भूषण के लिए सारा सवर्ण समाज खड़ा है, हम जस्टिस कर्ण के लिए नहीं खड़ा हुए। आज आपके पास टेली अखबार होता तो पायल तडवी के आरोपी बरी नहीं होते, उनको डॉक्टर की वापस डिग्री नहीं मिल जाती, आज उसकी cbi जांच होती, आज rohit vemula के हत्यारे मंत्री नहीं बने रहते। लेकिन हम नपुंसक समाज है, इसलिए पेरियार ललित सिंह यादव कहते थे कि पिछड़ा समाज पिछड़ा नहीं है, हिजड़ा समाज है। इसलिए लालू यादव आज जेल में हैं, क्योंकि हम खड़ा होना नहीं जानते हैं। आज मायावती को इसलिए डरा के रखा जाता है क्योंकि उनको पता है कि उनका समाज खड़ा नहीं। आज एक सौ सत्तासी ओबीसी के सांसद को लगता है कि उसका समाज खड़ा नहीं है। आज एक सौ इकतीस सांसदों को लगता है कि उसका समाज खड़ा नहीं है। उसके समाज को लगता है कि हमारा एक सौ सत्तासी ओबीसी, हमारा एक सौ इकतीस S C S T, minority, Sikh, ये खड़ा नहीं है। किस तरह से चुनिंदा लोग, चंद मुट्ठी भर लोग बारी बारी से कभी सिखों को, कभी मुसलमानों को, कभी पिछड़ों को, कभी दलितों को, कभी अल्पसंख्यकों को, कभी आदिवासियों को नरसंहार करते, कभी जाटों को मारते हैं, कभी गुर्जरों को मारते हैं, कभी पटेलों को मारते हैं। हरियाणा में गुर्जर आंदोलन को किसने दबाया था? राजस्थान में, हरियाणा में जाटों के आंदोलन को किसने बदनाम किया? राजस्थान, गुजरात में पटेलों के आंदोलन को किसने बदनाम किया? सब एक तरह के लोग हैं। मैं इसलिए कहता हूं prashant kanojia के गिरफ्तारी के पीछे वही लोग हैं। एक पोस्ट लिखने पर गिरफ्तार करते हो, और जिसके जो पोस्ट जिसने शेयर किया उस आदमी का भी एफआईआर नहीं है, एक पुलिस वाला एफआईआर करता है। इतनी समय तो सबके खिलाफ कीजिए। चैनल पर बैठ के झूठ बोला जाता है, सुबह से शाम तक पत्थर बेचे जाते हैं, अंधविश्वास फैलाया जाता है। संजय सिंह ने लिखा है, वो पढ़ेंगे आप लोग, है हिम्मत? मैं चाहता हूं मैं कुछ पोस्ट पढ़ के सुनाऊं और अपनी वीडियो को समाप्त करूंगा। मैं फिर कह रहा हूं, मैं तब तक बोलता रहूंगा जब तक मेरी सांसें हैं, जब तक आप मुझे मार नहीं देते। जगदेव बाबू ने कहा था, वो लाइन याद कीजिए, पेरियार ने, फूले AMBEDKar, साहू जी महाराज, आपको नसीब से नहीं, ये सब किस्मत से नहीं मिली है, ये सब आपको किसी ने संघर्ष किया है, किसी ने सेक्रीफाइस किया है। आज तब मेरे जुबान में ताकत है, आज तब मेरे तन पे कपड़ा है, और इसलिए मेरी नैतिक जिम्मेदारी है कि मैं बोलता रहूँगा। और ये दिखा रहा हूँ मैं आपको किस तरह से आपके समाज के लोग इस पर लिख रहे हैं। और अगर अब भी आप खड़ा नहीं होंगे डेमोक्रेटिक तरीके से तो आपके साथ यही होगा, आपका कुछ नहीं होने वाला। मैं फिर कह रहा हूँ, बताइए, यो, yogi आदित्यनाथ को लेकर गिरफ्तारी हो जाती है। अमेरिका में मिशेल ओबामा क्या कहती हैं? डोनाल्ड trump हमारे देश के लिए गलत राष्ट्रपति हैं, जो हैं सो यही है मिशेल ओबामा। trump अमेरिका के लिए गलत राष्ट्रपति, मिशेल ओबामा अपने राष्ट्राध्यक्ष को कुछ भी बोल देते हैं। ये लोग संस्कार रास्ता कुछ है नहीं, ये इस तरह से तंज किया जा रहा है। मैं और कुछ वीडियो आपको सुनाना चाहता हूँ। ये देखिए किनको किनको गिरफ्तार किया गया है। बताइए कि माया कोडनानी जमानत से बाहर है, कपिल मिश्रा जमानत से बाहर है, गोली चलाने वाले लोग बाहर हैं।
लेकिन तमाम जो प्रोग्रेसिव लोग हैं उनको जेल में डाल, एंटी नेशनलिस्ट हैं, डॉक्टर कफिल, Prashant भूषण, बरबर राव, honey babu, अभी आपके प्रोफेसर को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया, अनिल तेलतुंबड़े बाबा साहब के रिश्तेदार को डाल दिया गया। हम कुछ नहीं बोले, हम चुप घर में बैठे रहे, बैठे रहिए, सबकी बारी आएगी, बारी बारी से सबकी बारी आएगी। और हम सब, वो कहानी है ना, वो पहले यहूदी को मारने आए, फिर वो सब, तो ये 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 मैं आपको बता रहा हूँ। सोचिए, मुस्लिम मुक्त भारत बनाने का ऐलान करने वाला सुशील तिवारी छुट्टा घूम रहा और इसकी शिकायत करने वाला prashant kanojia को भी पुलिस दिल्ली से गिरफ्तार कर लेती है। भयावह विकास दुबे को सलाम ठोकने वाली पुलिस का ये डरावना चेहरा yogi आदित्यनाथ के बूते इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, शर्मनाक है। तो ये ये तमाम आप, आपको मैं बता रहा हूँ, आपको समझना चाहिए कि किस तरह से इस देश को गुलाम बना दिया गया है और आपसे कुछ नहीं होने वाला है। हम सब हारे लोग। ये देखिए, अनिल यादव ने लिखा, गलत गालियां धमकियां रोज मिलती है लेकिन उनके शेयर नहीं करता, क्योंकि आप भी समझते हैं कि सहानुभूति का खेल कर रहा। लेकिन अभी ट्विटर पर आए, इस कमेंट को शेयर कर रहा हूँ, जानबूझकर शब्दों के लिखे इस व्यक्ति की ट्विटर प्रोफाइल चेक कीजिए तो बायोडाटा में लिखा है कि ये महानुभाव भारतीय सेना के भूतपूर्व मेजर हैं। इनकी यह सोच और इस दर्जे की नफरती हिंसा भरी है। जाति को लेकर इस शख्स की मानसिकता देखिए। जब भूतपूर्व मेजर की यह सोच है तो ऐसे लोग अपने आसपास के मोहल्ले में दलित, पिछड़े, आदिवासी, मुसलमानों, महिलाओं के साथ क्या। अरुण भारतीय नाम का एक रिटायर मेजर है, वो लिखता है एक कनौजिया हरामजादा पत्रकार नहीं, उनकी माँ को गाली देता है, नेता बनने की कोशिश कर रहा है। लक्ष्मण यादव तेरी तरह तुम दोनों की टांगे तोड़कर पहाड़ खुदवाना चाहिए, कुत्ते हो तुम दोनों। इस तरह की भाषा बोली जा रही है, उसकी गिरफ्तारी नहीं होती है। सरेआम एक वीडियो मैं दिखाऊंगा, सरेआम एक शख्स गाली दे रहा है,
कंप्लेंट साइड में। अब इनका इलाज अपने को करना है, इनको मारना है, बस बस मारना है अभी। तो जब तक जब तक शुरुआत नहीं करेंगे ना अभी, जब तक शुरुआत नहीं करेंगे, जाने दो जाने दो करेंगे ना, तब तक।
उसकी गिरफ्तारी नहीं होती है। और prashant kanojia जो कि S C S T O B C minority की बात लिखता है, उसकी गिरफ्तारी हो जा रही है। एक महिला जमीन खरीदने वाले दलित को कहती है कि घर नहीं बनाने दूंगी, उसकी गिरफ्तारी नहीं होती है। prashant kanojia की गिरफ्तारी हो जाती है। तो आपको समझना पड़ेगा कि इस गिरफ्तारी के पीछे सिर्फ और सिर्फ हम लोग की लाचारी है, बेबस है, नामर्दी है। बाबा साहब ने जो हमें अधिकार दे दिया, उस अधिकार की हमें चिंता नहीं है और उसकी सबसे बड़ी वजह हमारा पॉलिटिकल लीडरशिप चुप है, हमारा समाज चुप है और हमारे जैसे जितने पत्रकार हैं जेल जाते रहेंगे। मैं फिर भी अश्योर कर रहा हूं, National Dastak के साथ मेरा लाइफ टाइम कमिटमेंट है, बहुजन समाज के साथ मेरा life time life time commitment है। मेरी जब तक सांसें चलेंगी, जब तक मुझे मार नहीं दिया जाता, जब तक मुझे जेल में डाल नहीं दिया जाता, मैं सच्चाई के साथ खड़ा रहूंगा, संविधान के साथ खड़ा रहूंगा, न्यूज के साथ खड़ा रहूंगा, इस देश के हर पीड़ित शोषित के साथ खड़ा रहूंगा। जो भी शोषित पीड़ित होगा उसकी बात आप तक पहुंचाता रहूंगा। ये मेरी नैतिक जिम्मेदारी है। और मैंने किसी डर से, किसी लालच में पत्रकारिता नहीं चुना था, मैंने बाई प्रोफेशन पत्रकारिता चुना था। और जो एक पत्रकार का कर्म है, विक्टिम के साथ खड़ा होना, सच को सामने लाना, न्याय के साथ खड़ा होना, संविधान के साथ खड़ा होना, वो मैं होता रहूँगा, चाहे सामने वाला जुर्म की इंतहा कर दे, मुझे जेल में डाल दे, फांसी दे दे, मैं अपने कर्म से पीछे नहीं हटूंगा, क्योंकि कर्म ही इंसान को उसकी असली पहचान देता है। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है prashant kanojia की गिरफ्तारी पर, जरूर बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।